वेलकम तो माई चैनल तो आज मैं आप लोग साथ शेयर करूंगी यूज़ और बेनेफिट्स ऑफ बोरोली यह बहुत ही इनेक्सपेंसिव है और यह एक एंटिसप्टिक क्रीम है और यह आजकल हर घर में पाया जाता है और अगर आपकी ड्राय स्कीन है तो आप इसको यूज कर सकते हैं और अगर आपकी नॉर्मल या ओली स्कीन है तब ही आप इसे यूज़ कर सकते हैं इन शॉट यह ओल स्कीन टाइप के लिए सुटेबल है तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके कुछ यूज़ और बेनेफिट्स तो पहला पॉइंट तो बहुत बेसिक है और यह तो गाइस अगर आपकी ऑईले स्कीन है तब आप इसे 30-40 मिनिर्स के बाद कॉटन से पोच ले और अगर आपकी नॉर्मल या ड्राय स्कीन है तब आप इसे ओवर नाइट के लिए भी रख सकते हैं सेकेंड पॉइंट है फूर ड्राय फेस तो गाइस अगर आपका ड्राय ले फेसह तेब या बोरोली न को यूजवय कर सकते हैं उसके लिए आप को भी अपना मौ घरृप ह Halloween ने उसमें फोड़ा सब तो गाइज मैंने से अप्लाई कर लिया है हमारा नेक्स्ट पॉइंट है अगर आपकी बॉड़ी भी ड्राइ हो गई यह साफ के हैंड्स ट्राइब हो गए लेक्ट ट्राय होगे तब भी आप बॉरॉलीन के प्लाई कर सकते हैं उसके लिए आप कोई भी अपना बॉड़ी मॉ आपकी ऐड़ा से कर देते तो आपकी आपकी ऑईली स्कीन को ज्यादा यूज़ ना करें थोड़ा से यूज करें यह उसमें भी बहुत बैनिफिट्स देगा इसे यूज़ कर लें आप इसे अपने लेक पर भी यूज़ करें हमारा नेक्स्ट पाइंट है वो ब्लैक नीज या फिर ब्लैक हो जाते हैं तब आप बोरॉलीन का यूज कर सकते हैं उसके लिए अपने एल्बोस में थोड़ा सा बोरॉलीन एप्लाई करें और इसे अच्छे से स्प्रेट कर दें अगर आपके एल्बोस ब्लैक है तो यह उसे ब्राइट करने में बहुत हेल्प करेंगा पर इसे आप एवरीडे यूज़ करें और इसे आप ओवरनाइट छोड़ दें जब ठ्रेडिंग करते होंगे तो आपको यहां पर पेन होता होगा तो आप थोड़ा सा बोरोडिन लेकर यहां पर मसाज करें इससे अप्लाइट करने के बाद आपको जो पेन हो रहा होगा वो नहीं होगा तो आप बोरोडिन को आफटर थ्रेडिंग भी यूज़ कर सकते हैं तो मारा नेक्स्ट पॉइंट है रिमूव मेकप बोरोलिन आपके मेकप को भी बहुत अच्छे से रिमूव करता है तो यह अपने लिफ्स में तो आप बोरोलिन अप्लाई करें फिर इसे को सेकेंड के बाद कॉटन से रिमूव करें तो गाइज यह एज़े मेकप रिमूवर भी बहुत अच्छा वक करता है और बोरोलिन आपके लिप्स को मौस्ष्राईज रखेंगा आप इसे ओवरनाइट के लिए एप्लाई कर सकते हैं जैसा अप लिभ बम यूज करते है रात को तो आप बोरोलिन कओ भी आप्लाई कर सकते है और इसे आप 30-40 मिनेट के बाद रिमूव कर सकते हैं इसे आप continue यूज़ करें तो ये आपके lips को smooth बनाएगा So friends, अगर आपको कहीं cut लग जाता है तो आप boroline का इस्तमाल कर सकते हैं उसे आप 2-3 दिन यूज़ करें तो उसे आपके cut के marks भी remove हो जाएगे Next point है वो crack heels, अगर आपके heels crack हो गए है तो आप boroline का use कर सकते हैं तो boroline का use करने के बाद आप socks पहन ले तो उससे आपको बहुत benefits मिलेगा अगर आपका face बहुत जादा dry है तो आपका जहां जिस area में आपको बहुत जादा dry feel होता है आप उसी area में अपने boroline को लगाए अगर आपकी oily skin है तो आप कम boroline यूज़ करें उसके बाद आप cotton से या tissue paper से उसे remove कर सकते हैं तो मिलती हूँ next video में तब तक के लिए bye bye and take care